असलाम वालेकुम सुनेहरी बाते चानल पर आप सब पहना और भाईयों को खुश्यामदीद उमीद करते हूं आप सब खेरियत से होंगे तो बिना किसी देर ये चले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो पहले तो सलाग के बिद्धत तो सतीष प्रकाश जी को बता दे बिद्धत का मतलब होता है इनोवेशन जब इनोवेशन लफ जुड़ जाता है वो अपने आप ये परह हो जाता है तूसरी बात ये बड़ा हिंदु मुसल्मान को कल से कंपेर किये जा रहे हैं हम तो खेरे करो ह हिंदू हमें दूसरी शादी कर दे तो मर्द को जेल बेदे ता है बोलो दूसरी शादी मौला नहीं कर सकते जेल बेदे के हम सहेंगे यूनिफॉर्म सिविल कोड लाई जो मेरे साथ खड़े हुए खांसाव और तमाम ऐसे जो मैं कहूंगी जूटे काजी सच्चे काजी ऐस अपने शोहर के साथ तलाख हो जाता है तो उसे दूसरे से थर्ड पार्टी से शादी करना ज़रूरी क्यों है पहले शोहर से वापिस करने के लिए यह सवाल है सवाल अभी दोरा है जवाब दे रहा हुए यह लोगों को घलत फ़हमी है कि अगर मिया बीवी का तलाख होता है और अगर फिर से शादी करना चाहते है यह घलत फ़हमी है लोगों की कि उसको तीसरे से शादी करना फर्द है कुरान में साफ तोर पे लिखा हुए सुरे बखरा में सुरा नमबर दो आयत नमबर दोसो अठीज से लेके दोसो ब्यालिस तक तलाख के पूरे डीटेल यह किस तरीके से तलाख दिया जाता है पहले मैंने कहा था कि हापस में समझोता होना चाहिए नहीं होता है तो गेट साइकल इस देड़ आप एटि इदर तीन मैंने के बाद दिवोस इस तर्मियान अगर मिया भीवी वापिस में रुजू होना चाहते दो सकते तलाख ने होता है लेकिन अगर तीन मैंने तक रुजू नहीं होते और अलग हो जाते और एक साल बाद उन्हें ख्याल आता है अर नोट प्रिवेंट दो मेरिंग दे फॉर्मा हस्बेंट आप और तो अपने पुराने शोहर से शादी करने से मत रोकिये तो वह औरत फिर से अपने पहले शोहर से शादी कर सकती है लेकिन नया निकाह नया महर बिल्कुल न्यू मैरेज न्यू महर लोग समझते हलाला की दर्वत है हलाला जैसी कोई चीज कुरान में ने उसके पढ़ाओंगा लेकिन फिर से शादी करने के बाद फिर से इन लोग जिन्दा की बसर करते हैं तीन चाह सार बार फिर से कुछ नाइच्टिफा की होती है फिर से तलाख वही तरीके से समझता करो ब फिर निका फिर में है फिर से जगड़ा होता है फिर तीसरी बार अगर तलाख होता है तो अल्ला तलाख फरमाते हैं सुर्य बक्रा सुनान मद्दो आयत नमद्द 230 में कहते हैं कि तीसरी बार अगर तलाख देंगे तो फाइनल इसके बाद आप फिर से मिया भी बिने बर में दस बार शादी कर सकते बड़ा बना ये जिन्दगी गुड़ा-गुड़ी का खेल थोड़ी है तीर मेने लगता है तलाग के लिए इतना टाइम लगता है प्राइवेट मीटिंग फिर बड़े लोग से मीटिंग फिर तीन माह फिर जुड़ो प्यार से एक दूसरे पर तो फिर एक बार आपने रिजेक्ट किया दो पार जिए के थर्ड बार फाइनल फिर आप दूसरे से शाधी करो आप प्लान ने कर सकते आप दूसरे से शाधी करो और रो और पता लग आपको में पहले शोवर से नहरास्ती सुरिफ दिन में 6 गंडा देते थे निया शोवर पिर अच्world जायेंगे तो डाल आते का वा और समझे ना तो समझे होथा प्लाओंग नः अगर प्लाइंग करेंगी कि एक रात तुछ अह गलत करते तो अगर तीसरी बार तलाइब के बाद भी पहले बार तलाज दिये गए फिर पता लगा सही ने तो वापी जा सकते हैं आप समझें ना तो यह जो है जरूरी है थर्ड पार्टी के पास जाना अगर तीन बार सही तरीके से तलाख हो तो तो इसलाम में इतनी छूटे माशा आलला और इतना सही मज़भ है इट जब भी बोलते हैं हमेशा को आज की वीडियो उम् मैं आपसे उमीद करते हूं आपने डॉक्टर जातर नाइक की वीडियो और तच जरूर देखी होगी तो आज की पहली वीडियो में हमने देखा कि एक मुस्लिम लड़की एक शो में माजूद है और वहां बहुत से मुस्लिम मौला नाबी माजूद है और यह एक न्यूस च कि मुस्लमान ओरतों के साथ बहुत जादा जूम होता है और और ओरतों की इसलाम में कोई रिक्सपेक्ट नहीं है और जैसा कि आप लोग़ों इस वीडियो में देख लिया कि कैसे हिंदू औरते मुसल्मान औरतों को इसलाम से दूर करने की कौशिश गरती हैं और यही वज और उसको समझेंगे तो हमें मर्द के हकूद के बारे में भी पता लगेगा और और अरतों की हकूद के बारे में भी पता लगेगा और जैसा कि रॉट्टर जातर नाइट से सवाल किया जिया कि तलात के बाद और और तो हलाला तरना जरूरी है या नहीं तो रॉट्टर जातर نائٹ نے بہت ہی اچھے طریقے سے قرآن اور حدیث کے ذریعے جوابات دیئے اور انہوں نے بتایا کہ جب تک کہ ہم مسلمان خود اپنے ہی مذہب کو سٹڈی نہیں دریں گے تو ہم اسی طرح مستنسپشن کا شتار رہیں گے تو ہمیں ضروری ہے کہ ہم خود بھی سٹڈی دریں اور ہم اپنے آنے والی نسل کو بھی اس کی تعلیمات دیں تو ناظرین آپ کو آج ڈاکٹر زاتر نائٹ کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں تمنٹ سچن کی ذریعے ضرور بتائیے تھا اور اگر آپ کو دوچر زاتر نائٹ کی جوابات پسند آئے ہوں تو آپ لوگوں سے ترخواست دیتی ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسلام کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں سنہری باتیں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کی آئٹن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی اور مزید ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں ملتے ہیں عدلی ویڈیو میں تب تک کے لئے خدا حافظ